Hello everyone, welcome to Vindhya Ayurveda classes. आज हम गोविंद पारिख सीरीज का नाइनटीन्थ पेज पढ़ने वाले हैं। ओके, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है गर्भ की वर्ण उत्पत्ति में महाभूत। ठीक है, तो चरक जी ने क्या बोला है, सबसे पहले अवदात या गौर वर्ण में क्या है, तेज, जल और आकाश महाभूत है ना। कृष्ण वर्ण में बोला है पृथ्वी, वायु और तेज है। श्याम वर्ण में आकाश, वायु, पृथ्वी, तेज सभी महाभूत समरूप में है। क्लियर। तो इसे याद करने के लिए आप एक ट्रिक लिख लीजिए कि गोरा क्या है, ताज है, है ना। इसको इस तरह से लिखना ताज को। तो देखो टी से हो जाएगा तेज, आ से हो जाएगा ये आकाश और ये जो जे से हो जाएगा जल। ठीक है, अब कृष्ण वर्ण में क्या है, तो इसको लिख लो कि काली है, कोई पीवीटी वायर होता है ना, नाम है वायर का पीवीटी, मतलब पृथ्वी, वायु और तेज। ठीक है, तो काली क्या है, पीवीटी लाइन है, है ना, इस तरह से याद कर लेना। और श्याम वर्ण में, श्याम वर्ण में सारे ही आ गए फिर, है ना, ऑल महाभूत, सभी महाभूत समरूप में है। क्लियर। देखो यहाँ पर भी तेज आ रहा है, तेज सब में ही, यहाँ पर भी तेज है, यहाँ भी तेज है। अभी हम नेक्स्ट में पढ़ेंगे सुश्रुत जी अकॉर्डिंग, उन्होंने तेज महाभूत सभी वर्णों में उपस्थित है। ठीक, अब देखो इसे अलग तरह से याद रखना। सबसे पहले तो हमने याद रख लिया तेज सब में, यहाँ भी तेज है, यहाँ भी तेज है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। ठीक है, अब इसको ऐसे याद रखो कि जल है गोरा, मतलब स्वच्छ है, है ना। ठीक है, और पृथ्वी है काली। क्लियर। फिर देखो अब आता है कृष्ण श्याम वर्ण। तो कृष्ण में क्या था, तेज और पृथ्वी थी, तो वो तो हमने वैसे ही लिख दी। अब इन सब में हमें क्या ऐड करना है, आकाश इसमें भी ऐड करना है, गौर श्याम इसमें भी आकाश ऐड करना है। बाकी गौर वर्ण का जो था तेज प्लस जल, वो हमने लिख दिया। कृष्ण श्याम में हमने तेज और पृथ्वी लिख दी, है ना, जो कृष्ण वर्ण में था हमने यहाँ पे आकाश आकाश ऐड कर लिया। ठीक है जी अकॉर्डिंग। अब नेक्स्ट आता है सूतिका काल। तो देखो सुश्रुत जी ने सूतिका काल 45 दिन का बताया है। क्लियर। मॉडर्न ने भी 45 डेज ही बताया है, मॉडर्न ऑल्सो। क्लियर। अब वाग्भट जी ने भी कितना बताया है, 45 डेज बताया है, है ना। भाव मिश्र के अनुसार 45 दिन या 4 माह, है ना। अब काश्यप जी का इंपॉर्टेंट है, काश्यप जी ने 30 दिन या फिर 6 मंथ बताया है, है ना, ये हमें पता होना चाहिए। हारित जी का भी 45 डे है। अब शार्ङ्गधर जी का इंपॉर्टेंट है, इन्होंने कितना बताया, 1.5 माह या पुनः आर्तव दर्शन तक। ठीक है, पुनः आर्तव दर्शन तक ऐसा बोला है। 1.5 माह मतलब वही 45 डेज ही हो गए। क्लियर। मॉडर्न अनु, अनुसार 45। तो मतलब याद ये रखना है कि सभी ने 45 डेज बताया है, काश्यप जी का इंपॉर्टेंट है, इन्होंने 30 दिन या 6 माह बताया है। ठीक है, अब आता है सूती का परिचर्या।
अब आता है सूतिका परिचर्या, वो भी कितनी होती है? फोर्टी फाइव डेज़ की होती है। क्लियर? सूतिका की धातुएं साम्य अवस्था में कब आ जाती है? छह माह पश्चात आ जाती है। गुड़ हरित की, ठीक है। चरक जी ने अर्श में बताया, सुश्रुत जी ने वात रक्त, मतलब दोनों ने अपोजिट किया, मतलब सुश्रुत जी अर्श की चिकित्सा करते हैं लेकिन उन्हें वात रक्त में बता दिया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रायुधा जलौका से दष्ट होने पर जो रोग होता है वो असाध्य होता है, ठीक है। और जलौका को रक्त मोक्षण के बाद होने वाला रोग, ठीक है, मतलब यदि उसको सम्यक वमन नहीं हो पाया, ठीक है, तो उसको कौन सा रोग होता है? सम्यक वमन न होने पर, ठीक है, यदि जलौका को सम्यक वमन नहीं हुआ है ना, तो फिर कौन सा रोग होगा, वो यहाँ पे बताया है। तो देखो सुश्रुत जी ने बोला है इंद्रमत और वाग्भट जी ने बोला है रक्तमत्ता, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और ये इंद्रायुधा जलौका है, है ना, ये याद रखना। और इंद्रमत और रक्तमत्ता ये क्या है, रोग है। क्लियर। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं ओज से रिलेटेड। क्लियर। तो अ, सर्व शरीर में व्याप्त है ओज, ये बोला है सुश्रुत जी ने, ठीक है। सर्व शरीर में किसने बताया है? सुश्रुत ने बताया। हृदय में स्थिति है चरक और वाग्भट जी ने बोला है। क्लियर। ओज शुक्र का सार है, ये बताया अष्टांग संग्रह ने। और ओज शुक्र का मल है ये अष्टांग हृदय में। अब देखो इसको कैसे याद कर सकते हैं, तो देखो इसको ऐसे याद कर लो, हृदय में मल, ठीक है, हृदय में बहुत सारे लोगों के क्या होता है, मल हो रहा है, बुराइयां होती है, ठीक है, तो हृदय में मल। और यहाँ पर ये जो सार है उसके लिए संग्रह, संग्रह हमें आ, सारी अच्छी बातों का है ना, उन सार मतलब हर अच्छी चीज़ का सार का क्या करना चाहिए, हमें संग्रह करना चाहिए। क्लियर, इससे याद हो जाएगा। अब ओष शुक्र का स्नेह है, ये डलहड़ ने बोला, इसे कैसे याद कर सकते हो, डालडा घी से याद कर लो, ठीक है। डालडा घी क्या है, एक तरह का स्नेह है, ठीक है, तो इससे याद हो रहा है, हो रहा है हमें। अब ओष शुक्र की उपधातु है, ये बोला है शारंगधर ने। क्लियर, उपधातु शारंगधर ने बताई है। देन ओज के पर और अपर भेद, ठीक है, पर अपर किसने बताया, चक्रपाणी ने, ठीक है। पानी से याद रखना, पानी पर और अपर, ठीक है। फिर ओज व बल में अंतर बताया डलहर ने। अगेन इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि डालडा घी क्या बताता है हमें, क्या देता है ना, डालडा घी हमें देता है बल, तो ओज और बल में अंतर डलहर ने बताया है, ठीक है। फिर ओज को सर्वप्रथम पंचरस किसने कहा है, काश्यप जी ने कहा है। This is important, okay. तरह से हमने गोविंद पारिख सीरीज का नाइनटीन्थ पेज कंप्लीट किया। I hope you liked it. Do share, like and subscribe. Thank you.